हालो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू फूट्स मीडिया फ्रेंड्स आप सभी को हैपी चिल्रेंज डेए तो आज मैं आप सभी के लिए वनीला जेल केक की रेसिपी लाई हूँ जिसे मेरे बच्चों ने बहुत ही अच्छे से इंचॉय किया है तो चलिए देखते क्या के इंग् बावल में लिया है दो बड़े चमच मेल्टेट बटर वन फोर्थ कप दही एक कप शुगर पाउडर शुगर है नॉर्मल जो चीनी होती है उसी को मैंने पीस करके ले लिया है अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूं चीनी को गुलने तक अच्छे समी से मिक्स कर अब मैं इसमें एड करी वन फोर टीस्पून बेकिंग सोडा वन टीस्पून बेकिंग पाउडर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें डाल रही है वनीला एसेंस इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसके उपर रखेंगे एक चन्नी और चन्नी में मैं डाल रही हूं वन कप मैदा थोड़ा थोड़ा करके इसे हम छान कर ले लेंगे अब इसे कट एंड फोल्ड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे कट एंड फोल्ड करने से फैंस इसी में बहुत ही अच्छा सा स्पंजिनस आएगा तो यह दिखी थोड़ा से ड्राइ है मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके करना है। ना हमें थंडा मिल्क यूज करना यह दीखिए थोड़ा थोड़ा करके ही अमीस में धूर को एड़ करेंगे। अदार्वाज यह थोड़ा सा घेला या पि जितने भी रिक्ोर्मेंट है। हमें बस उतना ही लेना है लास्ट में मैं डाल भी हूँ वन टीस्पून सिर्का यह वाइट वेनेगर है वेनेगर सिर्का आप कुछ भी कह सकते हूं तो यह दिखें कितना बढ़िया सा शाइनी सा इसका टेक्श्चर है तो चलिए अभी से मोल्ड में हम ट्रांसफर कर देते हैं तर यह देखे मैंने मोल्ड में ट्रांसफर कर दिया है और मैंने इसको आवन में रख दिया है फ्री हीटेड आवन में 180 डिकरिधा है 25-30 मिनट्स यह देखे 25 मिनट्स के बाद केक हमारा कोख हो गया है यह देखे बढ़िया सब एक हो गया है चक्को भी अच्छे से निकल आ रही है तो अब इसे हम प्रॉपर ठंडा कर लेंगे तो पहले इसे डी मोल्ड कर लेते हैं यह देखे कितना बढ़िया इसका कलर आया है अब हम इसे रख देंगे 2-3 घंटे के लिए जब तक यह प्रॉपर ठंडा ना हो जाए तब तक हम इसकी जेल की तयारी कर लेते हैं मैंने लिया है वन कप वाटर यह एक कप पानी मैंने लिया है उसमें दो बड़े चमच मैंने चीनी को एड़ किया है चीनी अच्छे से अब इसमें मैं अड़ कर रही हूं कॉन फ्लॉर मैंने एक बड़ा चमच कॉन फ्लॉर को पानी में घोल कर लिया है अब हमें अच्छे से अधिक्स करेंगे हमें अच्छे से इसे मिक्स करते रहना है और इसमें मैं डाल रही हूँ एक लेमन जूस जिससे इसका बढ़िया सा खट्टा और मीठा सा टेस्ट हो जाएगा इसी तरह से हम लगातार चलाते हुए हम मिक्स करेंगे नहीं तो जो हम लोगों ने कान फ्लोर डाला है वो ठिक हो जाएगा बहुत जाएगा और उसमें कहीं कहीं गाठें आ जाएंगी इसलिए हमें लगातार चलाते हुए करना है कुप तो यह दिखें लगबग 2-3 मिनट के बाद बढ़िया सा इसका कलर आ गया है तो इससे मैंने एक बावल में ट्रांसफर कर लिया है अब मैं इसमें एड कर रही हूं रेड फूड कलर अगर आपको पास लिक्विट रेड फ यह दिख है तेटेए कि इन एक टेबल होम में टेबल अरगनाइस किया है यह द हञार उसके थाली को टर्न करके रख दिया और उसके ऊपर मैंने केक भी रख दिया है की को मैं है शुगर सिरब से ग्रीज कर रही हूं तांकि केक हमारा बढ़िया सर सॉफ्ट रहे है अच्छह से SPREAD कर दिया मैंने अब मैंिश में पर क्रीम को SPREAD कर रही हूं आप चाहिए तो इसे Layer में कट कर सकते हैं तो कि देखी मैंने चारों तरफ से अच़ sih SPREAD कर लिया है इसे मैंने नॉर्मली ऐसे ही स्प्रेड किया है क्योंकि मैं इसके उपर डिजाइन दे रही हूं तो मैंने यहां लिया है स्टार नोजल और छोड़े-छोड़े डॉट्स मैं सभी तरब से बना दूँगी मैं यहां प्योर वाइट ही क्रीम यूज़ कर रहे हूं आप अपने अकॉर्डिंग आप चाहे तो कलर भी यूज़ कर सकते हैं इसी तर से स्टार सम बना लेंगे यह दिखें मैंने चारो तरफ से अच्छे से बना लिया है अब मैं फ्लावर इसको बना रही हूं फ्रेंट पर यह दिखें कर दो कि अच्छे से हैं अगर आप कोई और डिजाइन बनाना चाहते हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी डिजाइन बना सकते हैं तो यह देखें मैंने फ्लार बना के कंप्लीट कर लिया है अब हम इसके अंदर जो हम लोगों ने जेल बनाया था उस जेल को एड़ करेंगे मैंने एक होमेट पाइपन बैग ऐसी बनाया है अब हम इसे अच्छे से फिल कर देंगे आप चाहें तो इस्पून या फिर कोल किसी की भी सहायता से आप बढ़ासे से फिल कर दीजेगा अच्छे से स्प्रेड कर देंगे अब मैं जो मैंने फ्लार बनाया उसमें छुट छुटे डॉट्स में डाल रही हूं थोड़ा से इसको अच्छा सा लुक देने के लिए यह देखें अब मैं साइट साइट से भी थोड़ा सा रेड जेल को डाल रही हूं ताकि बढ़ासा मार्केट जैसा लुक आ जाए थोड़ा यह देखें कुछ इस तरह से तो यह देखें मैंने इक प्लेट में से उट्रांसपर कर लिया है यह अभी से ही कितना प्यारा लग रहा है लेकिन थोड़ी सी डेकॉरेशन में इसमें और करूंगी तो यह देखें मैंने एक पाइपिन बैग तयार किया था उससे वाइट क्रीम से मैंने हैपी चिल्रेंस लिखती आए तो फ्रेंड्स मैंने चिल्रेंस डे पे तो अपने बच्चों के लिए यह केक प्रिपेर कर लिया है तो आप भी अपने बच्चे के लिए कब यह केक प्रिपेर कर रहें प्लीज कमेंट सक्षन में सरूर बताईएगा सो फ्रेंड्स मेरे बच्चों ने ये केक को इंजोई कर लिया है सो फ्रेंड्स अगली बार फिर मिलूंगी किसी नई रेस्पी के साथ